नमस्कार, मैं doctor Vijay Bhaskar, masters in orthopaedics. कई 40 साल ज़माने से अपन सुन रहे हैं कि घुटने का दर्द है तो कई लोगों को Injection देते, Injection के वजह से बिल्कुल इमीडिएटली जल्दी से जल्दी दर्द कम होता। उसको बोलते हैं steroid injection, डेपोमेड्रॉल और केनाकॉट। ये जो steroid injections देने से जो घुटने के अंदर दर्द के नसा रहते हैं उसको टेम्पररी जो दर्द की महसूस कम करा देता। ये स्टेरॉयड जो देते हैं उसके वजह से नशा खराब हो जाते हैं, उसके साथ जो इमीडिएटली दर्द कम रहने से अगर अपन घुटने को ज़्यादा इस्तेमाल किए, नहीं तो मिसयूज़ किए, तो घुटने पहले से ज़्यादा ख़राब होने के चांसेस है, घुटने ज़्यादा घसने के चांसेस है। तो आजकल ज़माने में स्टेरॉइड्स पूरा बंद किया गया, केवल जो बुज़ुर्ग रहते, जो 40 50 80 साल तक, 60 से 80 साल तक लोगों में जो ऑपरेशन करने लायक नहीं रहा, जो घर में छुपे रहे, तो उनको ये Injection देने से इमीडिएटली दर्द कम होने का कोशिश कर सकते हैं। मगर नॉर्मल 20-30 से लेके 60 साल तक जो जिसको घुटने का दर्द आता, उनको स्टेरॉयड का Injection देने से ये अपराधी होता है, नहीं करना चाहिए ऐसा। स्टेरॉयड से घुटना और ख़राब होके घुटने का डैमेज ज़्यादा होके घुटना जल्दी से जल्दी ऑपरेशन करने लायक बन जाता। तो आजकल एक क्वालिफाइड ऑर्थोपेडिक सर्जन केवल बुज़ुर्ग और जो उनको और कुछ प्रोसीजर करने लायक नहीं रहे तो ये दर्द कम करने के लिए steroid injection देते। अदरवाइज़ नॉर्मल लोगों को हाइलुरोनिडेज इंजेक्शन्स बोल के घुटने में देते, वो नॉन स्टेरॉयडल, वो स्टेरॉइड्स नहीं है, वो कार्टिलेज पैदा होने के लिए ड्रग है। और आजकल prp injections बोल के दे रहे हैं, उसके वजह से भी वो घुटने के अंदर जो कम हो गया जो कार्टिलेज, उसको बढ़ने के लिए ये prp injection दे रहे, उसके साथ फिजियोथेरेपी और दवाई दिए तो ठीक हो जाएंगे। मगर steroid injections completely reserve करना, सिर्फ वो लोगों को देना जो लोग बुज़ुर्ग है, कोई प्रोसीजर्स के लिए फिट नहीं है और ज़्यादा दर्द है, तो स्टेरॉयड देने से उनको इमीडिएट रिलीफ रहेगा, ताकि उनको फ्यूचर में कोई प्रोसीजर करने की ज़रूरत नहीं पड़ता।
Hit TV app all the success for their launch. Please download the app.
Download the Hit TV app now.
Please download the app now. Please download the app now.
Please download the app now.
Download the app now.